तो इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि मैं मैक्सिमम और मिनिमम points पता लगा पाऊँ ग्राफ में होते कहाँ पर हैं। जैसे ये वाला क्वेश्चन कहता है mark all the relative maximum points in the graph. Relative maximum points मतलब उन points के आसपास की वैल्यू के हिसाब से उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। जैसे अगर मुझे ये वाला पॉइंट दिख रहा है, इसके लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों साइड जो वैल्यूज़ हैं वो इसकी वैल्यू से कम है, तो मैं बोलूँगा ये एक relative maximum है। तो इसको मैं मार्क कर लेता हूँ। यहाँ पर वैल्यूज़, यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इसके लेफ्ट साइड तो वैल्यू कम है लेकिन राइट साइड वैल्यू ज़्यादा है, तो ये पॉइंट यहाँ से मैं हटा देता हूँ। वैसे यहाँ पर भी पॉइंट नहीं होगा, वैल्यू एक साइड कम है और एक साइड ज़्यादा है, तो सिर्फ एक यही पॉइंट है जहाँ पर दोनों साइड वैल्यू इसकी वैल्यू से कम है। तो ठीक है, ये हो गया relative maximum. चेक कर लेते हैं। ठीक है, ये एक ग्राफ मुझे गिवन है, मुझे relative minimum पॉइंट बताना है। रिलेटिव मिनिमम का मतलब होगा कि जहाँ पर उसकी दोनों साइड उसकी वैल्यू यानी कि उसके आसपास की वैल्यू से उसकी वैल्यू कम हो। और ये मुझे एक पॉइंट दिख रहा है जहाँ पर दोनों साइड वैल्यू से ज़्यादा है और ये वैल्यू कम है, ये एक मिनिमम मुझे दिख रहा है। और कोई पॉइंट में मुझे नज़र नहीं आ रहा जहाँ पर दोनों साइड वैल्यू से कम हो। तो चेक कर लेते हैं और देख लेते हैं कुछ क्वेश्चंस। ये कह रहा है mark all the relative minimum points on the graph. Relative minimum यहाँ पर मुझे दिख रहा है, ये वैल्यू यहाँ से कम होती है, यहाँ से कम होती है, फिर वापस बढ़ने लगती है। तो ये हो गया relative minimum और ये हो गया आंसर। एक और देख लेते हैं, mark all the relative maximum points on the graph. Relative maximum points अगर मुझे मार्क करने हो तो मतलब मुझे देखना है कि उसके आसपास की वैल्यू के हिसाब से वो पॉइंट पे सबसे ज़्यादा वैल्यू आनी चाहिए। जैसे मुझे यहाँ पर एक पॉइंट दिख रहा है, इसके आसपास की वैल्यू से इसकी पॉइंट वैल्यू ज़्यादा है, ये हो गया। लेकिन ऐसा ही एक पॉइंट मुझे यहाँ पर भी दिख रहा है, इसके आसपास की वैल्यू से ज़्यादा है इसकी वैल्यू, तो इन ये दोनों मेरे relative maximum points होंगे, एक से ज़्यादा relative maximum points हो सकते हैं। तो ये हो गए मेरे relative maximum points. ठीक है, अब देख लेते हैं, अब देख लेते हैं absolute maximum minimum के क्वेश्चंस। तो यहाँ पर मुझे कह रहा है mark the absolute maximum point on the graph. Absolute maximum मुझे सिर्फ एक ही पॉइंट मिलेगा जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी। तो इस पूरे ग्राफ में अगर मैं देखूँ सबसे ज़्यादा वैल्यू, सबसे ज़्यादा आउटपुट मेरा यहाँ पर आ रहा है, तो ये हो गया मेरा absolute maximum. और देख लेते हैं, ये अजीब सा ग्राफ है, यहाँ पर बोल रहा है mark the absolute minimum point on the graph. अब मिनिमम मुझे कई नज़र आ रहे हैं, जैसे मुझे ये मिनिमम नज़र आ रहा है, ये है, ये है, यहाँ पर भी है, ये सारे मेरे लोकल मिनिमम होंगे। लेकिन एब्सोल्यूट मिनिमम यानी कि ग्लोबल मिनिमम मेरा सिर्फ एक ही पॉइंट होगा जो सबसे कम वैल्यू दे रहा है। तो सबसे कम वैल्यू इस फंक्शन की हो रही है यहाँ पर, ये जो माइनस सेवन है इस पॉइंट पे, तो ये होना चाहिए मेरा एब्सोल्यूट मिनिमम पॉइंट। इसे चेक कर लेते हैं। फिर एक ये वाला ग्राफ है, कह रहा है mark all the absolute maximum points in the graph. अब मैक्सिमम कई होंगे इसमें, लेकिन absolute maximum एक ही होगा जो कि जिसकी जिसका आउटपुट सबसे ज़्यादा होगा। ये मेरा एक पॉइंट है एट, ये ग्राफ में सबसे ऊपर है, ये हो गया मेरा absolute maximum यानी कि global maximum.
फिर है mark the absolute maximum point on the graph. इसमें मुझे ये गलती से मैंने मार्क कर दिया। यहाँ पर अगर मैं देखूँ वो वैल्यू जो सबसे ज़्यादा है पूरे फंक्शन में, तो वो है ये वाली वैल्यू। ये वैल्यू सबसे ज़्यादा है तो ये हो जाएगी एब्सोल्यूट यानी कि global maximum point. ठीक है।